हेलो दोस्तों, welcome back to our polytechnic chemical guru and the new session is being to start 2022 second semester student. जी हाँ दोस्तों, आज से आप सभी का सेकंड सेमेस्टर स्टूडेंट का नया सेशन स्टार्ट होने वाला है, जिसमें कि आप सभी को mosh और बीएमसी की रोज़ाना एक एक वीडियो लेक्चर अपलोड होती रहेगी, जो कि आप सभी के चैप्टर वाइज वीडियो रहेंगे। तो आज का ये mosh का सेशन है, जिसमें आपको यूनिट फर्स्ट या फिर आप ये कह सकते हैं कि ये आप सभी का चैप्टर फर्स्ट है, जिसके अंतर्गत आप सभी को concept and role of unit operation in process industry के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ मैं। तो आगे बढ़ते हैं अपने लेक्चर के अंदर और समझते हैं कि क्या कॉन्सेप्ट होता है Unit Operation का Process Industry के अंतर्गत।
दोस्तों ये यूनिट फर्स्ट है, इसके अंतर्गत हम अपने फर्स्ट चैप्टर को पढ़ने वाले हैं जो कि mosh सब्जेक्ट का है। मैंने आप सभी को पहले भी mosh का फुल फॉर्म बताया हुआ है, एक बार फिर से मैं आप सभी को रिपीट कर दे रहा हूँ, mechanical operation and solid handling. तो ये mosh का फर्स्ट चैप्टर है या फिर आप यूनिट फर्स्ट कह सकते हैं इसको। इसके अंतर्गत हम पढ़ते हैं unit operation and unit process. ये दो महत्वपूर्ण टॉपिक हैं आपके फर्स्ट चैप्टर में। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि फर्स्ट चैप्टर के अंदर आप सभी को क्या-क्या पढ़ना है। तो आप सभी को फर्स्ट चैप्टर के अंदर बेसिक नॉलेज दी जाती है एक केमिकल इंजीनियर की या फिर केमिकल इंजीनियरिंग की, और आप सभी को बताया जाता है Unit Operation और unit process का क्या रोल होता है इंडस्ट्री के अंदर। मतलब आप ये कह सकते हैं कि Unit Operation और unit process का कर्तव्य क्या होता है किसी भी इंडस्ट्री के अंतर्गत। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आप सभी के ये जो नोट्स है उसमें क्या बताया गया है, या फिर केमिकल इंजीनियरिंग के बारे में क्या बताया गया है, और केमिकल इंडस्ट्री क्या होते हैं हमारे, और Unit Operation क्या होता है और unit process क्या होता है। तो दोस्तों मैं पॉइंट टू पॉइंट आप सभी को समझाने जा रहा हूँ। आप सभी को क्या करना है, जितना मैं बता रहा हूँ एक पेन और कॉपी लेके बैठ जानी है, पूरी नोट्स अपनी प्रिपेयर करनी है, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों। सारी नोट्स मैं आप सभी को हिंदी में प्रोवाइड करूँगा, जिससे कि आप सभी को अच्छे से आपका सिलेबस कंप्लीट हो सके। और मुझे भी पता है दोस्तों मेजॉरिटी स्टूडेंट हिंदी मीडियम का है। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं या फिर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हमारी लेक्चर्स को देख रहे हैं तो आप ज़रूर से मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा कि मुझे हिंदी लैंग्वेज के पीडीएफ में प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं आप सभी को इंग्लिश में भी, इंग्लिश के नोट्स भी आप सभी को प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ, ज़्यादा बातें न करते हुए। सबसे पहले समझते हैं कि केमिकल इंजीनियरिंग क्या होती है या फिर केमिकल इंजीनियरिंग का क्या प्रोसीड है, क्या प्रोसेस है।
तो केमिकल इंजीनियरिंग क्या है? Chemical engineering is the branch of engineering. Chemical engineering हमारी इंजीनियरिंग की एक शाखा होती है which is concern with the design and the operation of industrial chemical plant. ये क्या चीज़ कंसल्ट करता है दोस्तों? ये हमारा कंसल्ट करता है इंडस्ट्रियल केमिकल प्लांट के डिज़ाइन और ऑपरेशन के बारे में। आप जानते हैं दोस्तों क्या कह रहा है ये? आ केमिकल और प्रोसेस प्लांट। अगर कोई केमिकल या फिर प्रोसेस प्लांट है is required to carry out transformation of a raw material into a desired product efficiency economically and safely. तो इस लाइन का क्या अर्थ हुआ दोस्तों? अगर कोई केमिकल प्लांट है या फिर प्रोसेस प्लांट है तो उसका जो रॉ मटेरियल होता है वो ज़रूर से ज़रूर से क्या होना चाहिए दोस्तों? रॉ मटेरियल को अगर कोई Process Industry है, प्रोसेस प्लांट है या फिर केमिकल इंडस्ट्री, केमिकल प्लांट है हमारा, उसका जो रॉ मटेरियल होता है जब उसको हम चेंज करते हैं किसी भी डिज़ायर प्रोडक्ट के अंदर, क्या होता है दोस्तों? केमिकल इंडस्ट्रीज़ में क्या होता है, ज़्यादातर हमारे रॉ मटेरियल को डिज़ायर प्रोडक्ट के अंदर ही तो ट्रांसफॉर्मेशन किया जाता है। आप डिज़ायर प्रोडक्ट से ये समझ सकते हैं जैसा कोई भी रॉ मटेरियल लिया गया, रॉ मटेरियल लिया गया, रॉ मटेरियल लेने के बाद उसे क्या करें हम, किसी भी यूज़फुल प्रोडक्ट में चेंज कर दिए, तो उसे क्या कहेंगे हम, डिज़ायर प्रोडक्ट कहेंगे। I think दोस्तों आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा। तो केमिकल प्लांट या फिर प्रोसेस प्लांट जब किसी रॉ मटेरियल को लेती है और उसको क्या करती है, किसी भी यूज़फुल प्रोडक्ट में चेंज करती है, तो उसके लिए क्या-क्या ज़रूरत या फिर क्या-क्या ज़रूरी होना चाहिए। उसके लिए ज़रूरी होना चाहिए जो हमारा प्रोडक्ट है उसकी इफ़िशियंसी होनी चाहिए। इफ़िशियंसी का मतलब आप क्या समझते हैं दोस्तों? अगर आप सभी को नहीं पता है अभी तक इफ़िशियंसी का मतलब, तो मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ, ध्यानपूर्वक समझिएगा। इफ़िशियंसी का मतलब ये होता है दोस्तों, किसी चीज़ की कार्य करने की क्षमता। मतलब अगर आप कोई इक्विपमेंट लेते हैं या फिर कोई भी सामान लेके आते हैं, जैसे कि आप एक एग्जांपल में ले लीजिए, ठंडी का मौसम चल रहा है, आप एक रूम हीटर लेके आए हैं अपने घर में, रूम हीटर लेके आए हैं तो आप क्या कहते हैं कि इसकी गारंटी क्या है। गारंटी का मतलब क्या है, ये कितने दिन तक अच्छे से कार्य कर सकता है। मतलब वो जो दुकानदार होगा आप सभी को बताएगा कि इस रूम हीटर की छः महीने की गारंटी है या फिर छः महीने की वारंटी है। मतलब उसके अंतर्गत किसी भी, जैसे कि आपका जो प्रोडक्ट हुआ, क्या प्रोडक्ट हुआ, रूम हीटर हुआ, इसकी गारंटी क्या है, छः महीने की। तो मतलब क्या है, इसकी इफ़िशियंसी छः महीने की है, इसकी इफ़िशियंसी छः महीने की हुई। जो ये कार्य करेगा कितने दिन तक कार्य करेगा, छः महीने तक कार्य करेगा। तो इफ़िशियंसी क्या होती है दोस्तों, किसी चीज़ की कार्य करने की क्षमता।
आई थिंक दोस्तों आप सभी को बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा। मैं आप सभी को mosh सब्जेक्ट एकदम बेसिक से पढ़ाऊंगा और एकदम हाई लेवल तक पढ़ाऊंगा। ये mosh सब्जेक्ट का पहला लेक्चर है। मैंने बहुत सारे लेक्चर पहले भी अपलोड कर चुके हैं। अगर आप सभी को वो सारे लेक्चर देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी प्लेलिस्ट की लिंक दी गई हुई है, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। अगर आपको दोबारा से नया सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को करनी है तो आपको कुछ नहीं करना है, दोबारा से हमारे साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल को। अगर अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप क्या करना है दोस्तों, आप सभी को पर डे क्लासेस मिलती रहेंगी अपने polytechnic chemical guru में। आपको यहाँ पे सारे mosh के जितने भी बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, जैसे कि Unit Operation, यूनिट और Unit Operation हो गया, यूनिट रिएक्शन हो गया, जितने भी चीज़ें हैं unit operation, unit reaction, unit process, सब चीज़ों के बारे में आप सभी को बताया जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से। अभी आपका नेक्स्ट चैप्टर आएगा स्क्रीनिंग का, उसके बाद आपका एक तो आता है चैप्टर जिसके अंतर्गत आप सभी को हैमर मिल, रोल मिल और क्रशर मिल, क्रशर और इन सारे चीज़ों के बारे में पढ़ना होता है, जो कि एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बहुत बार ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं डायग्राम, प्रोसेस, वर्किंग, कंस्ट्रक्शन के साथ में, तो वो सब चीज़ें मैं आप सभी को पढ़ाने वाला हूँ। अगर आप सभी ने अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये सारी बातें तो हमारी बेसिक हो गई, मतलब हमें mosh सब्जेक्ट के अंदर क्या-क्या पढ़ना है। अब यहाँ पे क्या दिया गया है दोस्तों, बताया जा रहा है यहाँ पे जो हमारा केमिकल प्लांट है उसके लिए क्या-क्या चीज़ ज़रूरी है। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं concept of role of unit operation in industry. किसी भी Unit Operation की ज़रूरत मतलब क्या कर्तव्य होता है इंडस्ट्री के अंदर। तो क्या होता है दोस्तों, समझते हैं। Process Industry में Unit Operation की महत्वपूर्ण भूमिका है। क्या होता है दोस्तों, अगर कोई भी इंडस्ट्री प्रोसेस में है, मतलब Process Industry है, वो किसी कार्य को कर रही है, तो उसमें हमारा Unit Operation का बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होता है। क्योंकि आजकल केमिकल इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियर का प्रयोग केमिकल इंडस्ट्री में होता है। क्योंकि क्या हो रहा है दोस्तों, जो केमिकल इंजीनियर हैं हमारे, उनका प्रयोग केमिकल इंडस्ट्री में किया जा रहा है। इंडस्ट्री में हर प्रकार की मशीन यूज़ की जाती है। क्या होता है दोस्तों, इंडस्ट्री के अंतर्गत हर प्रकार की मशीनें यूज़ की जाती हैं, इसलिए एक इंजीनियर को, या फिर आप यहाँ इसको लिख सकते हैं, इसलिए हर एक इंजीनियर को Process Industry में प्रयोग होने वाली सभी मशीनों को परिभाषित करने योग्य होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी को बता दिया गया है कि आप सभी को mosh सब्जेक्ट किस लिए पढ़ाया जाता है, या फिर Unit Operation, unit process का इंडस्ट्री के अंदर रोल क्या है। तो ये सारी लाइनें आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं।
बहुत ही अच्छे से समझ लीजिए। क्या है दोस्तों, फिर से समझ लीजिए, क्योंकि आजकल केमिकल इंजीनियर का प्रयोग केमिकल इंडस्ट्री में होता है। इंडस्ट्री में मशीनों को यूज़ किया जा रहा है और जो भी मशीनें इंडस्ट्री के अंदर यूज़ हो रही हैं वो केमिकल इंजीनियर को परिभाषित करने योग्य होना चाहिए। मतलब जो भी इंडस्ट्री में मशीन यूज़ हो रही है हमारी, जो हमारा केमिकल इंजीनियर है उसे पता होना चाहिए कि ये कौन सी मशीन है और इसका उपयोग क्या है, मतलब इस मशीन को उपयोग में किस प्रकार लिया जाता है। I think दोस्तों आप सभी मेरे बातों को समझ रहे होंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। जो भी इंडस्ट्री में मशीन यूज़ की जाती हैं उन्हीं के बारे में हमें mosh सब्जेक्ट बताता है। mosh सब्जेक्ट किस बारे में बताता है दोस्तों? हमें इंडस्ट्री में यूज़ होने वाले मशीनों के बारे में बताता है। क्या है, इंडस्ट्री में हर एक मशीन की, इंडस्ट्री में हर प्रकार की मशीन यूज़ हो की जाती है, इसलिए हर एक इंजीनियर को Process Industry में प्रयोग होने वाली सभी प्रकार की मशीन को परिभाषित करने योग्य होना चाहिए। Unit operation का सिद्धांत फेलरी पूरी तरह से समझाया नियमों पर आधारित है। किसके? एक सेकंड दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक लाइन मिस कर दी है, शायद मैं दोबारा से पढ़ लेता हूँ। Unit operation का सिद्धांत फेलरी पूरी तरह से डिफाइन और वेल अंडरस्टूड नियमों पर आधारित है। मतलब किसके नियम पे यह आधारित है? फेरली, फेरली डिफाइन है और वेल अंडरस्टूड नियमों पर आधारित है। जबकि इस सिद्धांत को प्रायोगिक इक्विपमेंट के पदों में व्यक्त किया जाना चाहिए जो कि आसानी से ऑपरेट तथा मेंटेन की जा सके तथा जिनका निर्माण हो सके। तो दोस्तों यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, जो ये जो हमारा Unit operation है वो फेयरली डिफाइन है और वेल अंडरस्टूड नियमों पर आधारित है, जबकि सिद्धांत है जो हमारा वो इक्विपमेंट के पदों में व्यक्त किया जाना चाहिए जो कि बहुत ही अच्छे से ऑपरेट तथा मेंटेन किया जा सके, जिनका निर्माण हो सकता है। तो यहाँ पे कहा क्या जा रहा है दोस्तों, जो हमारा Unit operation है वो तो हमारा फेयरली डिफाइंड है, मतलब बहुत ही अच्छे से पूरी तरह से उसे डिफाइन कर दिया गया है और वेल अंडरस्टूड वो नियमों पर आधारित है, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से समझा कर उसका जो नियम है, बहुत ही अच्छे से आधारित है। जबकि इस सिद्धांत को क्या करना चाहिए था, एक इक्विपमेंट के पद में आप सभी को व्यक्त करना चाहिए था, जो कि ऑपरेट तथा मेंटेन किया जा सके। इसको क्या करना चाहिए था, एक इक्विपमेंट मतलब इक्विपमेंट मतलब आप क्या कह सकते हैं, एक यंत्र के रूप में परिभाषित करना चाहिए था, व्यक्त करना चाहिए था, जिसे कि हम लोग क्या कर सकते थे, ऑपरेट कर सकते थे और मेंटेन किया जा सकता था उसे दोबारा से, जिनका निर्माण हो सके। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है दोस्तों, Unit operation को एक तरीके से डिफाइन किया गया है और इसका क्या किया गया, इसका सिद्धांत बना दिया गया है। तो इसको यहाँ पे यही समझाया जा रहा है। अब क्या है दोस्तों, नेक्स्ट लाइन आप सभी के क्या बताई गई है, एक केमिकल इंजीनियर इंजीनियरिंग को प्रोसेस तथा उसे प्रोसेस तथा डिज़ाइन और फंक्शन में सुधार योग्य होना चाहिए। उसे अपने प्रोडक्ट के उपयोग के बारे में भली भांति ज्ञान होना चाहिए, ताकि वह अपने प्रोडक्ट के खरीदार की मांग के अनुसार पार्टिकुलर प्रॉपर्टी पार्टिकुलर प्रॉपर्टी का ज्ञान बता सके। दोस्तों मैंने बताया था लेक्चर स्टार्ट होने से पहले ही कि इस लेक्चर के अंदर आप सभी को केमिकल इंजीनियर के बारे में इंफॉर्मेशन दिया जाएगा, केमिकल इंजीनियरिंग के बारे में नॉलेज दी जाएगी और आप सभी को Unit operation और unit process के बारे में बताया जाएगा। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है दोस्तों, एक केमिकल इंजीनियरिंग को मतलब कोई केमिकल इंजीनियर है तो उसको प्रोसेस तथा डिज़ाइन और फंक्शन के सुधार करने का योग्य होना चाहिए। मतलब कोई भी इक्विपमेंट है तो उस केमिकल इंजीनियर को क्या होना चाहिए, उसको सुधार करने का, उसका डिज़ाइन का, उसके फंक्शन के बारे में उसको नॉलेज होनी चाहिए। उसे अपने प्रोडक्ट के बारे में भली भांति ज्ञान होना चाहिए। उसका प्रोडक्ट जो है उसके बारे में उसको क्या होना चाहिए, भली भांति मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से उसे ज्ञान होना चाहिए, ताकि वह अपने प्रोडक्ट के ख़रीदार, मतलब अगर उसका कोई प्रोडक्ट लेने आया है, कोई कस्टमर आया है, कि मांग के अनुसार पार्टिकुलर प्रॉपर्टी का ज्ञान बता सके। मतलब जैसे कि अगर आप कोई सामान लेने जाते हैं मार्केट के अंदर, तो कोई सामान खरीदते हैं तो क्या करता है, जो आपका ख़रीदार होता है वो आप सभी को जो आपका प्रोडक्ट होता है उसके बारे में, उसकी सारी क्वालिटी के बारे में बताता है। मतलब इसकी क्या क्या अच्छाइयाँ हैं, इससे आप सभी को मतलब क्या वो लाभ होगा। आप एक तरीके से समझ लीजिए कि इस इक्विपमेंट से आप सभी का क्या लाभ होगा। तो हर एक केमिकल इंजीनियर को किसी भी इक्विपमेंट के बारे में, उसके फंक्शन के, उसके डिज़ायर प्रोडक्ट के और उसके डिज़ाइन के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। इस लाइन का मतलब यही हुआ।
Unit operation के नियम पूर्ण रूप से फिजिक्स, मैकेनिक्स तथा साइंस के नियमों पर आधारित हैं। दोस्तों ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Unit operation के नियम क्या होते हैं? पूर्ण रूप से फिजिक्स, मैकेनिक्स तथा साइंस के नियमों पर आधारित हैं और इस प्रकार कहा जा सकता है कि इंजीनियर इन सभी नियमों से परिचित हैं। और ये भी कहा जा सकता है कि दोस्तों जो इंजीनियर हैं वो सारे इन सारे नियमों से क्या है, परिचित हैं। कौन कौन के कौन कौन से नियम हैं हमारे? फिजिक्स, मैकेनिक्स तथा साइंस के नियमों से इंजीनियर हमारे परिचित हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि Unit operation का Process Industry में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। क्या देखते हैं दोस्तों हम सभी? Unit operation जो है वो Process Industry में क्या करता है, बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान कर रहा है। इसके द्वारा एक इंजीनियर अच्छा प्रोडक्ट प्रदान कर सकता है। अगर आप सभी को Unit operation का ज्ञान है तो आप क्या कर सकते हैं, एक अच्छे प्रोडक्ट को बना सकते हैं। कोई भी इंजीनियर क्या कर सकता है, अच्छे प्रोडक्ट का निर्माण कर सकता है। इन प्रोडक्ट में अच्छे गुण होते हैं। क्या कर सकता है दोस्तों, अगर कोई भी इंजीनियर है Unit operation के बारे में जान रहा है तो वो क्या करेगा, किसी भी प्रोडक्ट के अंदर बहुत ही अच्छे अच्छे गुण डालेगा तथा यह सस्ते व सुरक्षित होते हैं। तो दोस्तों मैंने आप सभी को बताया था इसकी इफिशियंसी भी अच्छी होनी चाहिए और सेफली होना चाहिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, और इकोनॉमिकली भी होनी चाहिए। इकोनॉमिकली मतलब सस्ता, मतलब उसे हर कोई एफर्ट कर सके, जैसे कि has a rich and poor person भी उसे एफर्ट कर सके। तो यही सब था दोस्तों Unit operation के बारे में। अब हम पढ़ लेते हैं रोल ऑफ केमिकल इंजीनियर। किसी भी केमिकल इंजीनियर का क्या रोल होता है। केमिकल इंजीनियर एक ऐसा, सॉरी दोस्तों केमिकल इंजीनियर लिखा हुआ है यहाँ पे, क्या सेकंड लाइन में केमिकल इंजीनियरिंग एक ऐसा औद्योगिक प्रोसेस है, औद्योगिक मतलब इंडस्ट्रियल प्रोसेस है, जिसमें मटेरियल को एक प्रोडक्ट में परिवर्तित किया जाता है। किसमें किया जाता है दोस्तों? प्रोडक्ट के अंदर परिवर्तित किया जाता है। केमिकल इंजीनियर डिज़ाइन का विकास करता है। केमिकल इंजीनियर क्या करता है दोस्तों, किसी भी डिज़ाइन का, किसी भी डिज़ाइन को डेवलप करता है तथा उपकरण, उपकरण का, उपकरण क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पे इक्विपमेंट हो गया, इक्विपमेंट का चयन करता है, मतलब इक्विपमेंट को चूज करता है। इसके अंतर्गत प्लांट को, प्लांट की दक्षता, इसके अंतर्गत क्या होता है, इफिशियंसी से चलना चाहिए एवं ग्राहक द्वारा मांग किया गया प्रोडक्ट तैयार करना चाहिए। यही होता है हमारे केमिकल इंजीनियर का रोल।
अब आता है दोस्तों Unit operation. Chemical industry में प्रयुक्त प्रोसेस को अलग अलग डिवाइड करके सीरीज में व्यक्त करके अलग अलग ऑपरेशन करना ही Unit operation कहलाता है। तो यहाँ पे Unit operation की क्या करी गई है दोस्तों, परिभाषी परिभाषा दी गई है। तो इस परिभाषा को आप सभी नोट कर सकते हैं अपने कॉपी के अंदर। क्या बताया गया है, केमिकल इंडस्ट्री में प्रयुक्त प्रोसेस को अलग अलग डिवाइड करके एक सीरीज में व्यवस्थित करके अलग अलग ऑपरेशन करना ही Unit operation कहलाता है। यूनिट केमिकल इंडस्ट्री में प्रयुक्त operation crushing, filtration filtration, distillation आदि हैं। तो आप सभी को समझ में आ रहा होगा दोस्तों यहाँ पे क्या बताया गया है, केमिकल इंडस्ट्री में प्रयुक्त ऑपरेशन, जो भी ऑपरेशन है हमारा, कौन कौन सा ऑपरेशन दिया गया है यहाँ पे, क्रशिंग, फिल्ट्रेशन, डिस्टिलेशन आदि है। तो आप सभी को यहाँ आगे बताया जाएगा क्रशिंग क्या होता है। क्रशिंग होता है हमारा किसी भी रॉ मटेरियल को क्रश करना हुआ हमारा क्रशिंग कहलाएगा। उसके बाद फिल्ट्रेशन हो गया, जैसे कि आप यहाँ पे डेली लाइफ में देख सकते हैं कि आप अपने वाटर को प्यूरिफाई करते हैं फिल्टर के द्वारा, वो भी एक फिल्ट्रेशन होता है। डिस्टिलेशन होता है दोस्तों, हमारा डिस्टिलेशन क्या होता है, डिस्टिलेशन आप सभी को पढ़ने को मिलेगा आपके पेट्रोलियम इंडस्ट्री के अंदर। वहाँ पे आप क्या करते हैं, पेट्रोल को डिस्टिलेशन करते हैं। जैसे कि क्रूड ऑयल होता है, क्रूड ऑयल क्या होता है, कच्चा तेल होता है। वो कच्चा तेल को हम डिस्टिलेशन प्रोसेस द्वारा उसमें से कई प्रोडक्ट निकालते हैं। जैसे कि डिस्टिलेशन प्रोसेस में क्रूड ऑयल गया, उसके बाद क्या होता है, उसमें से पेट्रोल निकलता है, नेचुरल गैस निकलते हैं, हमारे केरोसिन ऑयल निकलते हैं, डीजल ऑयल निकलते हैं। तो ये हमारा एक डिस्टिलेशन प्रोसेस हो गया। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही मैं आप सभी को बता रहा हूँ, जो कि आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन आपके पास ये ज्ञान होना चाहिए कि mosh सब्जेक्ट क्यों पढ़ा जाता है, Unit operation क्या होता है या फिर unit process क्या होता है। अगर आप सभी को लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर ये लेक्चर को शेयर करिएगा। और दोस्तों अगर आप सभी को नोट्स बनानी है तो आप स्क्रीनशॉट ले लेके नोट्स अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। अब मिलते हैं अपने यूनिट सेकंड में, जो कि आपका क्या होगा दोस्तों, साइज रिडक्शन, जो कि किस चीज़ के बारे में पढ़ेंगे, सॉलिड का साइज रिडक्शन कैसे होता है उसके बारे में पढ़ना है। ये हमारा चैप्टर सेकंड होगा। तो मिलते हैं दोस्तों चैप्टर सेकंड के अंदर। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।